कई रातों का जगा हूँ पलके भी नहीं जपकी, तुम आओ तो शायद पहलू में नींद आ जाए नबश्कार्ट सभी को मेरा नाम है दीपक मिश्रा, मेरे दोस्त प्यार से मुझे किताब वाला कहते हैं, आप भी रिसेंटी मेरी किताब पब्लिश होती इसके लिए मैं बहुत चोटी सी बाते बात करना चाहता हूँ जो हमको लगता है शायद की बहुत असान जिंदगी में और बहुत मुकमल हो सकती आराम से डैट इस नींद शायद सबसे जरूरी चीज़ जिंदगी में वही है शायद ठीक है अब सब कुछ कर सकते हैं अगर अगर आप नहीं सोएंगे ना तो आप कुछ और नहीं कर सकते हैं तो नींद शायद सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है मेरे इसाब से मेरा परसनल एक्सपिरेंस के इसाब से किसी ने मुझसे पूछा की नींद की तासीर कैसी होती है उनकी बाहों के घेरे याद हो आएं ऐसी होती है किसी ने मुझसे पूछा की नींद की तासीर कैसी होती है बस उनकी बाहों के घेरे याद हो आएं ऐसी होती है सोया नहीं हूँ बरसों से कयामत अभ्याद नहीं आती कैसे खुशकिस्मत थे हम सोचें जो यादे ऐसी होती है कि मुकमल रात का पैराहन कहां सबको नसीब होता है हैरत में कैसे थे हम दोनो अगर जो बाते ऐसी होती है कि हुई खामोश जिन्दगी मानो रात ने बद्दुआ दे दी उसकी यादें हिथी मुफसल गरसर्द राते ऐसी होती है कि लगता मुझे डर अब इस बात का है कहीं कभी वो करीब आना जाएं गर हिज्र की शामे ऐसी होती है गर हिज्र की शामे ऐसी होती है और ये चांद ऐसे फीका पड़ा है जब से मेरी आखें पड़ी है बोला कैसे रोशन रहूंगा जो उनकी आखें ऐसी होती है और किताब वाला क्या करेगा कई रातों से सोया नहीं है सोचता सब लिखा मिटा दू गर्वो यादें ऐसी होती है कि किसी ने मुझसे पूछा नीज की तासीर कैसी होती है बस उनकी बाहों के घेरे याद हो आएं ऐसी होती है शुक्रिया बहुत शुक्रिया झाल झाल